कम लागत में मोटा मुनाफा दीने वाला व्यपार बन गया है छोटी सी जगा में कम इन्वेस्टमेंट से ये बिस्निस शुरू कर लोग लाखो का मुनाफा कमा रहे है खाने का तेल स्वस्त शरीर के लिए आफशक फैट्स पहुँचाता है कच्ची घानी से निकले तेल में ये हैल्दी फैट्स मौचूद होते हैं चक्की या घानी में पारंपरिक तरीके से बनाए जाने वाले तेल को ही कच्ची घानी तेल कहते हैं ये तेल कोल्ड प्रेस्ट प्रणाली से तयार किये जाते हैं अब कोलू की जगा मशीरों से चलने वाली कच्ची घानी की यूनिट 15 गुनित 15 जैसे छोटे से एरिये में लगाई जा सकती है सरसों का तेल निकालने के लिए कच्चा माल सरसों के दाने ही होते हैं काले सफेद और पीली सरसों के दाने या उनके मिश्रण से तेल निकाला जाता है 100 किलो बीज से तकरीबन 35 किलो तेल निकाला जा सकता है इस यूनिट को लगाने के लिए घानी, एक्स पेलर और फिल्टर प्रेस की जरूरत होती है कच्छे माल समेद 10 लाख रुपए की लागत से यूनिट खोली जा सकती है पावर घानी से शुद्ध तेल मिलता है क्यूंकि इसमें दानों की क्रशिंग लकडी से होती है ओखली नुमा खाचे में एक लाट खडी होती है ओखली भी लकडी की होती है और लाट भी लकडी की इन दोनों के बीच में तेल की क्रशिंग होती है तेल निकलते समय तापमान 15 डिगरी के आसपास रहता है इस कारण से तेल के पौश्टिक तत्व नश्ट नहीं होते है घानी में एक बार में 10 किलो सरसों का तेल निकाला जाता है उसके बाद खाचों में बची हुई सरसों के केक से और भी तेल निकाले जाते है केक में 8-10 प्रतिशक तेल और होता है इसे निकालने के लिए एक्सपेलर का इस्तिमाल किया जाता है घानी और एक्सपेलर से निकाले गए तेल को माइक्रोनिक फिल्टर प्रेस से च्छानते हैं जिसके बाद शुद्ध तेल मिलता है अब ये कंटेनर्स, बोटल्स या टैट्रा पैक में पैकिंग कर बजारों में बेशने के लिए तयार है एक्सपेलर में सबसे आखर में राई की चमड़ी बचती है जो जानवरों को खिलाने के लिए खली के रूप में प्रयोग की जाती है इसे भी पशु अहार के रूप में बेचा जाता है कच्ची घानी से सर्सों के अलावा मूंफली, नारियल, असली तील और करड़ई का तेल भी निकाला जा सकता है आकरशक पैकिंग के बाद इन्हें घरेलू विदेशी बजार में बेचा जाता है केंद्र और राजी सरकार के कई विभाग विवसाय खोलने के लिए लोन भी मुहया करा रही है जिनमें सूश मखाद उद्योग को बढ़ावा देने वाली प्राइम मिनिस्टर फॉर्मलाइजेशन ओफ माइक्रो फूट प्रोसेसिंग इंटर प्राइसेस योशना प्रमुख है टाइमेट मध्यप्रदेश के लिए ब्योरो रेपोर्ट मैं हुसीमा वर्मा टाइमेट मध्यप्रदेश से टाइमेट मध्यप्रदेश आपका अपना चैनल है तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसके साथ ही चैनल को लाइक फॉलो और शेयर करना बिल्कुल ना भू बज़ार रहता है आपके कमेंस का